अद्भुत व्यक्तित्व के धनी जय शिवाचार्य महान है। अद्भुत साधना ध्यान करते आत्मोत्थान है। भले आपकी साधना गाता प्रकाश यशगान है। आत्मज्ञानी सदगुरुदेव आचार्य सम्राट पूज्य श्री शिव मुनि जी महाराज साहब के लोक कल्याण की मंगल भावनाओं के साथ सतशह।
ज्ञान की बारिश से आया सबको भिगोने।
अरिहंत परमात्मा महावीर क्षेत्र में विराजमान, जिनकी अनंत अनंत कृपा भरत क्षेत्र पर, महावीर क्षेत्र पर, उनके समसरण में लाखों लोग आते हैं। राजा, महाराजा, मंत्री, देव, इंद्र, साधु, साध्वी, श्रावक, श्राविका, त्यागी, तपस्वी, हजारों लाखों लोग आते, पशु पक्षी भी आते उनके समसरण में। और उनकी एक ही वाणी, परम कल्याणकारिणी वाणी, उन तक पहुंच जाती है और वो धन्य हो जाते हैं। जिनका काल पका होता है, जिनकी जीव पर श्रद्धा हो जाती है, उतर जाते हैं। इसलिए भगवान को कहा तिन्नानंग तारियानंग बुद्धानंग बोहियानंग मुत्तानंग मोएगानंग स्वनुनंग सौदर्शी। भगवान स्वयं तिर चुके हैं, औरों को तार रहे हैं। स्वयं बोधि को प्राप्त हो चुके हैं, औरों को बोधि दे रहे हैं। तिन्नानंग तारियानंग बुद्धानंग बोहियानंग मुत्तानंग मोएगानंग, स्वयं मुक्त हो चुके हैं, औरों को मुक्ति दे रहे हैं। स्वनुनंग शब्द सर्वज्ञ सर्वदर्शी, तीनों लोकों को एक साथ जानती और देखती, दर्पण की भांति देखती। सातों नरकों के नीरी, मध्यलोक, त्रियंच, पशु पक्षी, पृथ्वी, पानी, अग्नि, वायु, वनस्पति, वेंद्री, तेंद्री, चरेंद्री, पचेंद्री, ये मनुष्य लोक, ये देवलोक, चार गति, 84 लाख जीवा योनि जानते और देखते। सबके लिए एक ही संदेश कि तुम अपने जीव का कर्तव्य समझो, मैं हूं कौन, मेरे जीवन का लक्ष्य क्या है, किस लिए मैं आया हूं। भगवान की वाणी एक बोध देती है, प्राणी मात्र को बोध देती है कि जीव तू अपने को जान और अपने को समझ। उस प्रभु के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ नमन, वंदन, प्रार्थना, कृतज्ञता के भाव। शासनपति भगवान महावीर, जिनका धर्म शासन, धर्म संघ, धर्म तीर्थ में आज आप सभी अमृत पान कर रहे हैं, उस प्रभु के ज्ञान को, साधना को, तप को, उनकी मंगल मैत्री को, उनकी क्षमा को अनंत अनंत नमन, प्रार्थना, कृतज्ञता के भाव। एक अपने को जानो और अपने को देखो, तिर जाओगे। तिरने का समय है। एक प्यास, एक पीड़ा, एक बेचैनी, एक तड़फ जन्मने दो भीतर। बहुत रोए होंगे, किसके लिए? परिवार के लिए, धन के लिए, पत्नी के लिए, बेटों के लिए, सुख सुविधा के लिए बहुत रोए। मैं भी रोया होऊंगा, सब व्यर्थ चला गया। परंतु यदि तुम आज के दिन अपने लिए, वो रोना आर्तोद ध्यान नहीं है, एक रोना आर्तोद ध्यान है, एक रोना है अपने किए हुए कर्म, जो कुकर्म मैंने किए, अज्ञान अवस्था में किए, पता नहीं था, बेहोशी में किए, उसकी आज के दिन अंतःकरण से आलोचना, प्रतिक्रमण, प्रायश्चित कर लेना बहुत जरूरी है। आज के दिन नहीं किया तो अनंत अनुबंधी क्रोध मान माया लोभ आज के दिन नहीं हुआ और फिर पता नहीं गति नरक की पड़ेगी, पशु की पड़ेगी, क्या पड़ेगी कोई पता नहीं। छोटी सी गांठ आपके भीतर किसी के प्रति भी है, कोई भी है, तुम्हारा बेटा है, तुम्हारा पुत्र है, तुम्हारी पत्नी है, तुम्हारे पड़ोसी हैं, और जिनसे तुम्हारा लेन देन है, व्यापार धंधा है, उसके प्रति यदि आपको पता है, सबको पता है कि मैंने किससे क्रोध किया, मान किया, माया की, लोभ किया, राग किया, द्वेष किया, वासना मेरे भी, सबको पता है, आपका अंतःकरण जानता है, और आप अपने पट खोल दो आज, गुनाह को कबूल कर लो। यदि आज के दिन वो गुनाह के कबूल नहीं हुए तो पता नहीं जन्म जन्म बिगड़ जाएंगे, किस गति में, किस योनि में, किस किस को कहां जाना पड़ेगा, विचार तो करो। और हमारा कितना परम सौभाग्य है कि इस पंचम काल में हमें अरिहंत परमात्मा सीमंधर स्वामी की वाणी मिली, उनका ध्यान मिला, और ऐसी वीतराग साधिका निशा दी। इस बच्ची ने बहुत दिया है, अनंत दिया है पूरे भारतवर्ष में।
धन्य है इसको, इनकी मां को, पूरे समाज को मैं कहता हूं। कभी इसका मुंह नीचा ही होता, ऊपर नहीं होता, किसी को देखती तक नहीं, बात करके निकल जाती। एक कृतज्ञता का भाव आता है। जिसने इतना कुछ दिया, हमें धर्म दे दिया, साधना दे दी, पंचम काल में चौथे आर्य की साधना मिल गई, मोक्ष का मार्ग मिल गया, सिद्ध गति का मार्ग मिल गया, और क्या चाहिए? साधु बनना कोई बड़ी बात नहीं है, पंच महाव्रत लेना कोई बड़ी बात नहीं, बड़े बड़े तप कर लेना कोई बड़ी बात नहीं। आप गृहस्थ भी हो, यदि आप गृहस्थ में रह करके अनुव्रत का पालन करते हो और महावीर की साधना, भगवान सीमंधर स्वामी की साधना आपके जीवन में आती है, तो आप एक भाव, दो भाव, तीन भाव में मोक्ष जा सकते हो, जा सकते हो। यह है वीतराग धर्म। वीतराग धर्म ऐसा है जो जीव को अपने अस्तित्व पर श्रद्धा करने के लिए कहता है। ये जीव तो अपने अस्तित्व पर श्रद्धा कर, किसी देवी देवता की कोई जरूरत नहीं, कोई प्रार्थना पूजा आराधना किसी के आगे भीख मांगने की जरूरत नहीं। ये जीव तो अनंत गुणों से युक्त है, अपने अस्तित्व पर श्रद्धा कर। वीतराग धर्म जीव को बताता है कि तेरे भीतर एक सिद्ध है, तुम सिद्ध हो, सिद्ध बन सकते हो, प्रत्येक के भीतर एक सिद्ध है। वीतराग धर्म जीव को जीव के करीब होने के लिए प्रेरणा देता है। हे जीव, हे जीव, भगवान कहते हैं जीव तू अपने करीब आ जा, तो अपने में स्थिर हो जा, तो अपने पर श्रद्धा कर, तो अपने को समय दे। एक संकल्प करो। वीतराग धर्म किसी अन्य की स्तुति को महत्व नहीं देता, प्रेरणा नहीं देता, अरिहंतों को नमन करने के लिए नहीं कहता, सिद्धों को नमन करने के लिए नहीं कहता, परंतु अपने भीतर अपने को नमन कर। वीतराग धर्म जीव को पुद्गलों से पार जाकर के अस्तित्व को जानने, समझने, देखने के लिए एक प्रेरणा देता है। ये जीव अपने को समय दे। कितना समय 24 घंटे में तुमने किस किस को दिया है? जीव तो अपने को समय दे, हे जीव तो अपने में ठहर जा, तू शून्य को प्राप्त कर। ऐसे वीतराग धर्म को स्वीकार। महावीर जैसी काया में ऐसे अनंत जीव, महावीर जैसी काया में ऐसे अनंत जीव जो सिद्धशिला में है, स्वयं को बोध पा करके स्वयं में ठहर गए, यात्रा सीमित हो गई। हे जीव अपने अस्तित्व को जान। अस्तित्व का मतलब आपकी चेतना, आपकी आत्मा, जीव। अब आप निज में ठहर गए, तो सिद्ध होने तक आप पूरे ब्रह्मांड में अकेले हो, कोई आपका संगी साथी नहीं। जितने बनाए, एक घर बना लो अपना, लाखों करोड़ों घर तूने बनाए और मैंने बनाए। ये जीव की भूल है, सबसे बड़ी भूल है जीव की, कि जीव ने अपनी शक्ति को नहीं जाना, अपनी शक्ति मन को, बुद्धि को, इंद्रियों को भोग विलास के साधनों में लुटा दिया और अपने को भूल गया और चार गति 84 लाख जीव योनि में भ्रमण करे। एक मिथ्यात्व, जो मिथ्या दर्शन चल है, इसको तोड़ दो, मोक्ष निश्चित है। मिथ्यात्व नहीं टूटा तुम महाव्रत भी ले लो, तपस्या भी कर लो, पुण्य मिल जाएगा, स्वर्ग में चले जाओगे, पर मोक्ष नहीं होता। सबसे पहले मिथ्यात्व की गांठ टूटे। मैं हूं कौन? मैं पुरुष नहीं, मैं स्त्री नहीं, मैं शिव मुनि नहीं, मैं आचार्य नहीं, मैं संघ है अपनी जगह, पर मैं वो नहीं हूं। मैं एक जीव हूं, मैं एक जीव हूं, और सब में वही जीव, सिद्धों जैसा जीव है। सिद्ध होने का सामर्थ्य तुम्हारे पास है, अष्टगुणों की संपदा तुम्हारे पास है, अनंत सुख तुम्हारे पास है। जारो भीतर, ठहरो भीतर, उतरो भीतर, पाओ भीतर। ये कहना बड़ा आसान है, मैंने भी कह दिया और आपने सुन लिया, सुन के चले जाओगे। जब भीतर डूबना पड़ता है तो मन कहाँ गलतियां मारता है। 24 घंटे जो तुमने किया, 24 घंटे में सपने में वही आता है, बातचीत में वही आता है। इसलिए आज के दिन किसी से बातचीत बंद कर दो, मौन रह करके अपने भीतर कुरेदो कि मैंने कहाँ कहाँ किस किस को क्या क्या किया। देखो और जानो और पहचानो अपने आप को। जीव के अस्तित्व पर श्रद्धा हो जाना। जीव स्वयं का शत्रु बन गया और जिसने अपने जीव को जान लिया उसने सबको जान लिया। सम्यक दृष्टि जीव देह से पार अपने को देखता है और अपने को जानता है और अपने में स्थिर हो जाता है। बस इस पंचम काल में आपको अपने अस्तित्व का बोध हो गया और भेद विज्ञान हो गया। पूर्णता नहीं आई, मुझ में भी नहीं आई। ये मत समझ लेना मैं बोल रहा हूं, मैं ऐसा हो गया, मैं ऐसा नहीं हूं, तुम्हारे जैसा ही हूं, तुम जैसा ही हूं। पर जीव, वही जीव जो तुम्हारे भीतर है वो मेरे भीतर है। एक प्यास को जन्म नहीं दो भीतर। सिद्ध होने का संकल्प रखो आज के दिन कि मुझे सिद्ध होना है, मुझे एक ही घर जाना है, मेरा घर सिद्धालय है। आप पढ़ते हो सिद्धा सिद्धिंग मम दिसंतु, ये पढ़ने जैसा नहीं है, ये भीतर उतारने जैसा है। उतारो भीतर, पाओ भीतर, खो भीतर। राजा परदेसी का नाम सुना आपने, घोर नास्तिक, राजा था, आत्मा को मानता ही नहीं था। कोई भी आता कि आत्मा वात्मा कुछ नहीं है, टुकड़े करवा देता। कोई चोर को चोरी कर संग मिला, टुकड़े करके देखता, आत्मा तो दिखाई नहीं देती, पिंजरे में बंद कर देता और उसको पूरा लेप कर देता, आत्मा निकली कहां से, शीशे में बंद कर देता। बहुत प्रयोग करता था, तार्किक था, दार्शनिक था, पर घोर नास्तिक था, नहीं समझता। एक मंत्री चित्त, मेरा राजा यदि आस्तिक बन जाए तो नगरी क्या सुधर सकती है। देखो तुम्हारे घर में तुम्हारी पत्नी या तुम्हारा बेटा कोई भी ऐसा काम कर सकता है। यदि तुम्हारे घर में कोई ऐसा नास्तिक व्यक्ति है, उसको आस्तिक बनाने के लिए उसने कैसे चाल चली। राजन घोड़े आए हुए, घोड़े को, आपको घोड़े का शौक है, चलो वहां चलते हैं। राजा को शौक था घोड़े, पुराने राजा महाराजा घोड़े का शिकार का बड़े शौक होता था, करते थे, पर पता नहीं फल क्या मिलने वाला है। तो घोड़े को लेके चला गया, खूब दौड़ाए घोड़े, थक गया। थकने का अब आराम करना है, तो कितने कहा राजन यहाँ पास में बगीचा, यहाँ आराम कर लेते हैं। राजा ने कहा ठीक है। बैठ गए वो आराम करने के लिए। वहां केशी कुमार शर्मन, ऐसे महान मुनि, चार ज्ञान के धरता, उपदेश दे रहे थे, जनता आई हुई थी। उस प्रदेश ने देखा, ये मुस्टंडा कौन है, ये कौन है, ये क्या बोल रहा है, ये क्या बकवास कर रहा है। अब किसी के सामने बोलने की हिम्मत क्या, राजा था। बैठ गया। धीरे धीरे जब पता लगा कि है कौन, क्या इनको मिल सकती, कितने का खूब मिल सकती, जाओ उनके पास। जैसे गया, केशी कुमार शर्मा ने फटकार लगाई कि राजन तेरे मन में ये विचार आया, ये कौन बोल रहा है, बोल, तेरे मन में विचार आया कि नहीं आया। घबरा गया राजा, मेरे मन की बात उसने जान ली। राजन तू ऐसा समझता है। खैर लंबी चौड़ी चर्चा मैं नहीं करना चाहता, पर नहीं, सार की बात आपके सामने करनी है। बहुत कुछ कहा और केशी कुमार ने बहुत तार्किक दिया। वो कहता है नहीं आत्मा है ही नहीं, आत्मा है। बहुत तर्क से समझाया उसको। जब नहीं मानता तो उसको कहता ढीठ है, तू समझता क्यों नहीं, तू चोर है। राजा ने कहा मैं चोर हूं। कहते और चोर नहीं तो क्या है। कहते राजन तुम्हारी नगरी में कोई माल लेके आए, टैक्स लेते हो ना? कहते लेता हूं। तो कहते तुम यहां आए तो टैक्स दिया तुमने?
तुम आए, तुम्हें नमस्कार भी नहीं किया। अब राजा तो पानी पानी हो गया, क्योंकि वो सभा थी उसकी और तू चुप करके आया था। कई बार सतगुरु को चोट भी करनी पड़ती है, सुधरा वो चोट से, और ऐसे तर्क से समझाया, आत्मा है, आत्मा थी, आत्मा रहेगी। आस्तिक बन गया, प्रतिज्ञा कर ली, श्रावक व्रत ले लिए, साधु नहीं बना, श्रावक बना। एक श्रावक का कितना ऊंचा रोल होता है। सब त्याग दिया, घोषणा करवा दी, आज तक मैंने जो भी किया सब मेरा गुनाहगार है, अब इसमें कोई ऐसी नहीं होगा। और सबको सुविधा दे दी कि जाओ, जिसको जो आवश्यकता है वो ले ले।
प्यारी गुरुवाणी है, बड़ी ही सुहानी है।
नमो अरिहंतानंग नमो सिद्धानंग नमो आर्यनंग नमो जैनंग नमो लोय सब सावनंग धम्म मंगल मुखी धम्मा हिंसा संयमो तव देवावित्तंग नमं संति जस धम्म श्यामनो श्री चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पाणत्तो धम्मो मंगलम चत्तारी लोगुत्तमा अरहंता लोगुत्तमा सिद्धा लोगुत्तमा साहु लोगुत्तमा केवली पाणत्तो धम्मो लोगुत्तमा चत्तारी शरणम पवज्जामि अरहंते शरणम पवज्जामि सिद्धे शरणम पवज्जामि साहु शरणम पवज्जामि केवली पणत्तं धम्मं शरणम पवज्जामि। चारे शरण।
ज्ञान की बारिश से आया सबको भिगोने।